जय श्री राम, हिंदू धर्म से जुड़े व्रत और त्योहारों की जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें. धन्तेरस का पर्भर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथी को मनाया जाता है. इसे धन्त्रयोदशी वधन्वंतरी जयन्ती के नाम से भी जाना जाता है. यह त्योहार धन और सम्रिद्धी का कारक माना गया है. प्राचीन मान्यता के अनुसार इस दिन आज हम आपको साल 2022 में धंतेरस किस दिन मनाया जाएगा, पूजा का शुब मुहूर्थ और यम पूजन के बारे में बताएंगे। व्रिशब काल पूजा मुहूर्थ सानकाल साथ बचके एक मिनट से रातरी आठ बचके छपपन मिनट तक। त्रयोदर्शी तिथी प्रारंभ होगी 22 अक्टूबर सानकाल 6 बचके दो मिनट पर। धंतेरस पूजन विधी धंतेरस के दिन संध्याकाल में पूजा का विधान है। इस दिन शाम को पूजा स्थल में घर की उत्तर दिशाकी और भगवान धनवंतरी और कुबेर की प्रतिमा स्थापित करें और प्रदोशकाल में उनकी विधिवत पूजा करें। इस दिन शाम के समय माता लक्ष्मी और भगवान श्री गनेश जी की पूजा भी जरूर करे। इस दिन क्या करें? शास्त्रों में इस तिथी का खास महत्व माना जाता है। तेरस के दिन सबसे पहले प्रातहकाल स्नान कर अपने घर और पूजास्थल को अच्छी तरह से स्वच कर ले। इसके बाद इस दिन अपने सामर्थ्य अनुसार चांदी, पीतलव अन्यधातु, दीपवाली से संबंदित खरीदारी, मिट्टी का दीपक या लक्ष्मी गनेश जी की प्रतिमा खरीदे। इस दिन धन संपत्ती की प्राप्टी हे तु, कुबेर देवता के लिए घर के पूजास्थल पर दीपडान करें और उनकी विधिवत पूजा करें, और अंत्मेयम देव के नाम से घर के मुक्खे द्वार पर भी दीपडान करें, इस से जीवन में शुभ फलों की प्राप्